राम अगवान को साइने के लिए हिंदू होना ज़रूरी नहीं है उनको मानने के लिए दिल अच्छा होना चाई है, एक अच्छा इंसान होना चाहिए और दिल में जञजबा होना चाहिए बस जैश्रीराम कंधी पर केसर्याद्वज, पीट पर राम मंदिर की तस्वीर और जैश्री राम का नारा लिखे हुए बैनर के साथ पैदल यात्रा पर निकली शबनम शेक की इन दिनों खूप चर्चा हो रही है दरसल शबनम मुंबई से अपने दो दोस्तों के साथ पैदल अयोध्या के लिए निकली है शबनम का एक ही उद्देश है राम नला के दर्शन करना शबनम खुद को सनातनी मुस्लिम बताती है शबनम शेक की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए राज़सरकार की तरफ से तीन पुलिसकर में शबनम की सुरक्षा में तैनात किये गए है आज हमें 6 दिन होगया है 6 दिन से हम सपर कर रहे है और सुबासुगा हमने यात्रा अरम किया है रखुषरी रामजी का नाम है और हम ने यही सोच है कि भाई हम कभी भी पॉच्छे नहीं नहीं सोच है कि हम पाइस जैनुवरी को पहुचेंगे उटखार्टन के दिन हम कभी भी पहुचेंगे हम दर्शन लेकर भी रहे हमारे दिल में यही इच्छा है रॉक्त रखकी है रामजी को मानने के लिए Hindu होना है जग ज़रूरी नहीं ऑट एण कर सकते हैं और वी कर सकते हैं। डिको नहीं है चाहिए हैं मुझे रिज मteड़े हैं। जो सेफ सानातन दर्म में भोला गया है कि मैलाई देवी लक्ष्मी की रूप होती है तो हम क्यों नहीं यह सारी चीज़े कर सकते हैं हमें तो नारी शक्ति बहा गया है तो मैं एक नारी शक्ति हूँ और मैं वही बता रहे हैं लोगों को कि भाई लड़के ही नहीं महिलाए बियैंक आरी कर सकते हैं कुछबी कर सकते हैं शबनम अब तक सो किलो मीटर से जादा का सफर भी तई कर चुकी है लोगों तक शबनम ये संदेश पहुचाना चाहती हैं कि यह यात्रा कोई publicity stunt नहीं है बलकि एक आध्यात्मिक यात्रा है साथ ही उन्हें खुशी है कि वो इस एतिहातिक शण की साक्षी बनने जा रही है